मैं डॉक्टर नितीश प्रियदर्शी में जियलोजिस्ट हूँ और इन्वारिमेंटलिस्ट भी हूँ और फिलाल राची विश्विद्याले के जियलोजी डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ हूँ और ये वीडियो जो है ये एक राची से पर करीबन 55 किलोमेटर दूर लापूंग ब्लॉक में मारी गाउं का है मैं ये वीडियो इसलिए में दिखा रहूं का अक्सर में लोगों से कहता हूँ कि आज के समय में गाउं की महत्ता जंगल की महत्ता कितनी जरूरी है आपके जिंदगी के लिए क्योंकि शहरों की कॉलाहाल प्रदोशन से आपको समय के लिए दूर हो जाते हैं अगर आप गाउं और जंगल की यात्रा करते हैं और मुझे लगता है कि जो शहर का दिया हुआ मानसिक तनाव है वहां उससे भी आपके मुक्ति मिलती आप उसको चाहे मेंटल डिप्रेशन, एंग्जाइटी, मेंटल टेंशन जिस नाम से भी आपको करिए आवसाद कहिए, दुखी मन होना ये कहिए तो आप इन सब चीजों से गाउं में आकर आपको समय के लिए दूर हो जाते हैं तो मुझे लगता है कि गाउं जो है आपका इन सब बिमारियों के लिए भी एक उचीत इस्थान है जहां आप इन सारी बिमारियों से दूर हो सकते हैं, स्वस्तर जीवन जी सकते हैं, अच्छा खाना खा सकते हैं, अच्छी हवा ले सकते हैं, सुद अक्सिजन ले सकते हैं, ब लोगों को भी जिन्दगी में अपने जीवनकाल में साल में करीबन दो-तिन वर गाउं जरूर जाना चाहिए, अगर जिनके पास गाउं नहीं है, अपना गाउं की जमीन नहीं है, तो किसी भी गाउं में जाके वो घुम सकते हैं, गाउं के डॉप्ट कर सकते हैं, जो सक्षम ह तो मुझे लगता है गाउं में रहने से आपको एक सुकुन तो मिलेगा ही और खासकर जो उसकी जो नैच्छरल आवाज है मुर्गियों के आवाज बच्चों की खेलने की आवाज मंद मंद हवा जो चलती है उसकी आवाज या आपको भीतर तक सुकुन दे जाएगा तो आपको लगता है झाल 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 के उना में हुपश के पहले हैं में में पहले अजरेश्त हुआ Dorothy